देखिए, हमारे साथ डिप्टी सीएम और वरिष्ठ बीजेपी नेता विजय सिन्हा जी हैं। सर, चार जून को नतीजे लोकसभा चुनाव के आ जाएंगे। जितने भी exit poll आए हैं विभिन्न चैनलों के, सब में दिख रहा है कि प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनेगी। एबीपी न्यूज़ सी वोटर का भी सर्वे आया है, उसमें भी NDA को तीन सौ तिरपन से तीन सौ तिरासी सीटें मिलने की संभावना है। आप लोग को क्या लग रहा है, आंकड़ा यही रहेगा या 400 पार चला जाएगा?
देखिए, exit poll अनुमान है और ये अनुमान कुछ लोगों के विचार और सर्वे को लेके किया जाता है। आप लोगों का अनुमान जो मेहनत करते हैं वो गलत नहीं होता है, क्योंकि पिछले बार भी देखा गया, जैसे मध्य प्रदेश में कहा था कि सामान्य बहुमत से सरकार बनने की संभावना, छत्तीसगढ़ में भी कहा था, लेकिन सामान्य बहुमत भारी बहुमत में बदल गया, छत्तीसगढ़ में भी भारी बहुमत। तो जो आपने रुझान बताया उस रुझान में परिवर्तन और बेहतर होता है और हम लोगों को उम्मीद है कि और बेहतर हमारा रिजल्ट आएगा।
राहुल गांधी कह रहे हैं कि दो सौ पंचानवे सीटें हम लोगों को आएंगी। महागठबंधन की तरफ से बिहार में दावा किया जा रहा है, प्रदेश अध्यक्ष कांग्रेस के अखिलेश सिंह कह रहे हैं कि हम लोग 25 सीट बिहार में जीतेंगे।
अरे बोलने में लगा हुआ क्या है, दो सौ पंचानवे का घोषणा जब कर दिए तो एक तारीख को तो नेता चुन लेना चाहिए ना, कौन प्रधानमंत्री का चेहरा होगा ये फाइनल करना चाहिए था, उस पर विचार विमर्श करना चाहिए था। ये लोग डरे सहमे लोग हैं, घबराए हुए हैं, ये जान रहे हैं कि बुरी तरह से हम हार रहे हैं। न नेता का पता है, न नीति का पता है, न नीयत ठीक है, तो कैसे ये लोग दो सौ पंचानवे कहाँ से आया, कौन कौन जगह जीत रहे हैं, कुछ तो बता दें, कौन कौन स्टेट में निकल रहे हैं, कुछ बोल दिए जो मुंह में ये लोग पूरी तरह से फ्लॉप होने जा रहे हैं।
बिहार में क्या स्थिति लग रही है? 40 सीटें आप लोग कितना जीत सकते हैं, महागठबंधन कितना जीत सकता है? क्योंकि जितने भी exit poll आए हैं उसमें महागठबंधन को 7 से 8 सीट दिखाया जा रहा है, आप लोग चालीस बटा चालीस जीतने का दावा कर रहे हैं।
देखिए, सच्चाई है, वो लोग संभावना व्यक्त किए हैं ना, और सच्चाई है कि हम लोग उनचालीस सीट पर अपने जीत को पूरी तरह से मानते हैं, चालीसवां सीट पर संघर्ष है, लड़ाई है।
अच्छा, जगदानंद सिंह ने एबीपी न्यूज़ से खास बातचीत की है, बिहार राजद के अध्यक्ष। उन्होंने कहा कि नीतीश फिर से शरण में आते हैं तो स्वागत किया जाएगा, लेकिन उनसे ये पूछा गया कि क्या वही मुख्यमंत्री बनेंगे, तो इस सवाल को वो टाल गए, कहे कि अगला विधानसभा चुनाव नज़दीक है, जनता तय करेगी। इसी बीच नीतीश दिल्ली में है और पीएम मोदी और अमित शाह से मिल रहे हैं।
देखिए, राजद को हिम्मत नहीं है जनता के जनादेश लेकर के अपनी सरकार बनाने का। वो चोर दरवाजे से प्रवेश करना चाहते हैं, किसी तरह से सत्ता में आना चाहते हैं। ये व्याकुलता इनकी कई बार देखी गई। हद तो तब हो गई कि अपने कई मंत्री को मुख्यमंत्री के दबाव में हटाना पड़ा इनको। अपमान सह के पैर पकड़ के सत्ता में बने रहने के लिए ये जितना समझौता करते हैं, यह राजनीतिक में स्वाभिमान से राजनीति करने वाला कोई व्यक्ति नहीं कर सकता। लेकिन ये इनको पता है कि मुख्यमंत्री जी ने साफ शब्दों में कहा है कि हम भारतीय जनता पार्टी के साथ जनादेश प्राप्त किए हैं और मैं अब कहीं जाने वाला नहीं हूं। और इस तरह की प्रवृत्ति राजद की साफ झलका रही है कि ये डरे सहमे हैं, घबराए हुए हैं, इनको आगे भी उम्मीद कहीं नजर नहीं आ रही है।
अच्छा, आचार संहिता चुनाव के दौरान थी तो अब तो वोटिंग समाप्त हो गई है, तो आप लोग समय मंत्रालय नहीं आ पा रहे होंगे, तो मंत्रालय में आए हैं तो क्या कुछ हो रहा है?
नहीं नहीं, मैं उस समय भी आता था, मंत्रालय आने में कहाँ रोक था। क्षेत्र में जाकर करके समीक्षा करने में थोड़ी सी असहजता थी, वो भी हम लोग कर सकते हैं, लेकिन अब राजनीतिक भी होगा और विभाग का काम भी होगा, दोनों एक साथ उचित नहीं है। नैतिक अपना ही मौलिक अधिकार में है, लेकिन नैतिकता में नहीं।
अच्छा, खान भूतत्व विभाग महागठबंधन सरकार में आरजेडी के पास था, आप लोग आरोप लगा रहे थे कि भ्रष्टाचार हुआ तो कुछ जांच करा रहे हैं, आगे चल के कुछ एक्शन हो सकता है?
निश्चित तौर पर बड़ा परिवर्तन हम लोग करने जा रहे हैं। कमांड कंट्रोल बना कर करके पूरे साइट का मॉनिटरिंग यहाँ से होगा। जो गड़बड़ी सड़बड़ी है वो ठीक करेगा, नहीं तो इसे माफिया पर जबरदस्त अंकुश लगेगा।
तो ये थे बातचीत करते हुए विजय सिन्हा, कैमरा पर्सन विशाल राय के साथ शशांक कुमार, ABP न्यूज़ पटना।